अरे लडवा, तुम देड़ तक शोर क्यो मचा रहा है रहे? अरे सार, वो लडव नहीं, लोडू है लोडू, हमेशान लटका हुआ रहता है अबे कैसी बाते कर रहा है बे? हाँ सार, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ तुम सही कहो या ना कहो, लेकिन सही साबी तो कर ही जैते हो हाँ, बताओ कैसे? देखो सार, ये लोडू की तरह डिस्क पर लटका रहता है, यानि सोया रहता है ये देखो, फिर सो गया ठीक है ठीक है, छोड़ो इन बातों को देखो बच्चों, लोगडाउन के बाद स्कूल अब खुल गया है अब मन लगा कर पढ़ाई शुरू कर दो हाँ सार, मैंने तो सोच लिया है, इस साल खुल मन से परूँगी शाबाज सिला बेटी हाँ सार, अब मैं भी मन और तन दोनों लगा कर करूँगा आप बस रोखना नहीं क्या करने की बात कर रहा है बे मैं पढ़ाई की बात कर रहा हूं सार ठीक है ठीक है वैसे बच्चों, क्या तुम्हें पता है तुम्हारा भविष्य कहा है हाँ सार ठीक है, बताओ तुम्हारा भविष्य कहा है सर हमारा भविश हमारे हाथ में है शाबास बेटा तुम तो बड़े समझदार हो गए हो सुना बच्चों तुमारा भविश तुमारे ही हाथ में है जितना मेहनत करोगे भविश उतना उज्वा लोगा हाँ सर मुझे भी जब पता चला कि हमारा भविश हमारे हाथ में है तब से मैं अपने भविश को रोज अपने हाथ से सवारता हूँ बहुत अच्छा लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारा भविश तुम्हारे हाथ में है अब वो सर जब मैं शोचाले में था वहीं पता चला शोचाले में? अई ये कैसी बाते कर रहा है वे? हाँ सर, शोचाले की दिवार पर लिखा था आपका भविश आपके हाथ में है मैं तभी समझ गया और तब से मैं आपने भविश की खूब देखबाल करता हूँ मेरी मुठी में क्या है? मुठी में है तकदीर हमारी सही काबे! हमारा भविश हमारी मुठी में है आश से मैं भी यही बोलूँगा कि मेरा भविश मेरी मुठी में है सर, वो तो आपको देखकर ही प्रता चल जाता है कि आप एक नंबर के मुठवाज हो हें ठीक है ठीक है लेकिन ये बता कि अगर लड़कों का भविषय उनके मुठी में होता है तो लड़कियों का भविषय कहा होता है सार लड़कियों का भविषय उनकी उंगलियों में होता है हें उंगलियों में हाँ सार क्योंकि मुठी में पकड़ने के लिए उनके पास तो कुछ होता नहीं है तो उनको उंगलियों से ही काम चलाना पड़ता है अबे कैसी अशलील बाते कर रहा है बें सार मैं अशलील बाते नहीं कर रहा आपको अशलील लगता है तो मैं क्या करूँ कैसे अशलील बात नहीं है बताओ सार देखो लड़कियों का भविश्य उनके पती के हाथ में होता है होता है ना तो इसमें उंगली कहां से आ गई अरे आप सुनो तो सही बीच में ही मेढ़की तरह टपक पड़ते हो ठीक है बताओ देखो सार लड़कियों का भविश्य उनके पती के हाथ में होता है जो लड़की को अंगुठी पहना कर शादी करता है और अंगुठी तो उंगली में ही पहनाते हैं ना इसलिए तो लड़कियों का भविश्य उनके उंगलियों में होता है अब चुपकर बे मैं किस भविश्य की बात कर रहा था और तुम लोग किस की बात करने लग गए सार ये लफंगे ऐसे ही बाते करेंगे मैं बताती हूँ हमारा भविश्य कहा होता है ठीक है शिला बेटी, तुम बताओ सार, हमारा भविश हमारे कर्मों पनीरभर करता है जैसा कर्म इस हाथ से करेंगे, वैसे ही फलूस हाथ में मिलेगा बिल्कुल सही, शाबाश शिला बेटी, शाबाश शीखो रे नालायकों, कुछ सीखो शिला से ठीक है सार, अच्छा शीला, मैं तुम्हें इस हाथ से प्यार देता हूँ तुम उस हाथ से मुझे भी प्यार दो प्यार? और तुम्हे? देख लिया सार, शीला नहीं दे रही है क्या? सर शीला प्यार नहीं दे रही है शीला अपने ग्यान से भटक रही है शीला अपने ज्ञान से भटस रही है वो केशे भला देखो सर शीला ने अभी कहा कि जो इस हाँ से दोगे वही उस हाँ मिलेगा हाँ तो अब मैं उसे इस हाँ से दे रहा हूँ तो वो नहीं दे रही है क्या नहीं दे रही है प्यार जब मैं एक हाँ से प्यार दे रहा हूँ तो उसे भी बोलो ना कि दूसरे हाँ से प्यार वापस दे सर इस राजू के बच्चे से कहो अपना मूँ बंद करे नहीं तब पहले ही दिन इसका स्वागत लाध और भूसे के हो जाएगी स्वागत तो आज जरूर होगा लेकिन तुम्हें छेड़ने का अपना ही मजा है तुम लोग क्या स्वागत और मजे की बात करने में लग गये मैं तो परिशान हो गया सार परिशान होना आपका और परिशान करना हमारा मूल धर्म है वैसे आप परिशान हो गए हो तो बैठ कर थोड़ा आराम कर लो हम कौन से भागे जा रहे हैं आराम से पढ़ा लेना हाँ बिल्कुल सही कह रहा है तुम अज थोड़ा बैठी जाता हूँ हले लादू आद बहुत दिनों बाद मेरे रहते मज़े की फिकर ना कर मैं बड़ा ही मज़ेदार बच्चा हूँ जब तक रहूँगा मज़ा देता रहूँगा क्यों शीला मैं हूँ न मज़ेदार बड़ा आया अपनी बकवास बंद करो और ठीट से पढ़ाई पर ध्यान दो तुम्हें मेरी बाते बकवास लगती है और नहीं तो क्या पूरे दिन जंगी सार्ट की तरह इधर अधर गुमते रहते हो और बकवास ही तो करते रहते हो मैं अगर सांड हूँ तो तुम तो बिल्कुल गाय हो गाय अरे कभी मिलो पार्क में अकेले फिर बताऊंगा ये सांड कितना मज़ेदार है मुझे नहीं मिलना तुमसे किसी पार्क वार्क में तो कहां मिलोगी यहीं बता दो बोलो तो ओयो का रूम बुक कर लूँ अपनी बकवास बंद करो मुझे कहीं नहीं मिलना है